नमस्कार, सुर्खियों से परे कारेक्रम में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ उपेंदर कौर इस कारेक्रम में हम उन्जान कारियों को शामिल करते हैं जो सुर्खिया नहीं बठोर पाती हैं तो आईए शुरुवात करते हैं आज की हेड्लाइन्स के साथ नवरात्र का छटा दिन आज, आज है मा का त्याइनी की पूजा का विधान, सुभा से ही मंदिरों में उमड रही है भक्तों की भारी भीड 11 साल में बनकर तैयार हुआ पटना का बांके बिहारी मंदिफ 100 करोड की लागत से हुआ तैयार रामलला के दर्शन अवधी में तीन घंटे की हुई बड़ोत्री, श्रिंगार और विश्ट्राम आर्ती के समय में भी हुआ बदलाव और धार्मिक परियटन स्थलो के रूप में विक्सित होंगे गंगा के नारे बसे शहर सरकार बना रही है योजना अब राष्ट्रे सुर्खियां फिस्तार से आज नवरात्र का छटा दिन है, आज मा कात्याईनी की पूजा का विधान है मा कात्याईनी को दुर्गा जी के छटे अफ्तार के रूप में जाना जाता है शास्त्रों की अनुसार देवी ने कात्याईन रुशी के घर उनकी पुत्री के रूप में जन्म लिया था इस कारण इनका नाम कात्याईनी पड़ा, मा कात्याईनी अमूग फलदाईनी मानी गई है बिहार के राजधानी पटना में भगवान कृष्ण को समर्पित बांके बिहारी मंदिर बनकर तैयार हो गया है जिसका उद्धाटन 3 मई को होना है, करीब 100 करोड की लागत से 11 साल के लंबे समय में बनकर तैयार हुआ ये मंदिर 84 खंबो पर्टिगा है दो एकड के शेत्र में पहले इस चार मंजिला मंदिर को ताज महल बनाने वाले कारीगोरू के वंशिजों ने बनाया है खास बात तो ये है कि ये मंदिर बैंगलूरू, फ्रिंदावन और जुहू के बाद देश का चौथा सबसे बड़ा इसकॉन टेंपल है रामलला के दर्शन अवधी में तीन घंटे की बढ़ोतरी की गई है साथ ही श्रिंगार और शेयन आरती के समय में भी बदलाव किया गया है अब सुभा साथ बजे की जगा शे बजे से रामलला के दर्शन शिरू होंगे और दोपहर 11 की जगा साड़ी ग्यारा पर दर्शन अवधी समाप्थ होगी फिर दोपहर दो बजे से रामलला का दर्शन दोबारा शिरू होगा जो शाम के साड़े साथ बजे तक चलेगा बात करे आरती की, तो सुभा की जाने वाली श्रिंगार आरती साड़े पांच बजे होगी, तो शाम की विश्राम आरती आठ बजे की जाएगी और इसी के बाद मंदिर के कपार्ट बंध हो जाएंगे। सरकार हिंदूों के बेज पवित्र मानी जाने वाली गंगा नदी के किनारे ना केवल एतिहासिक और पोरानिक महत्व के स्थानों को बढ़ावा देने, बलकि इसके आसपास के शेत्रों की अर्थव्यवस्था के विकास के लिए एक नया परियटर नेटवर्क तयार करने की य जा रहा है कि गंगा सरकेट योजना के तहट इस काम को आगे बढ़ाया जाएगा अमेरिका के न्यू यॉक में हिंदू मंदिर सोसाइटे श्री महावललब गनपती देवस्थानम के बाहर की सड़क का नाम गनेश टेंपल स्ट्रेट रखा गया है श्री महावललब गनपती देवस्थानम को यहाँ गनेश टेंपल के नाम से जाना जाता है इसे उत्री अमेरिका में हिंदू का पहला और सबसे पुराना मंदिर माना जाता है मंदिर के बाहर की सड़क का नाम बाउने स्ट्रेट था लेकिन एक विशेश समहरों में इस सड़क का नाम प्रसेद गनेश मंदिर के सम्मान में गनेश टेंपल स्ट्रेट रखा गया है एप्रिकोट यानि खुबानी फूल मौसम को लोगप्रिय बनाने के लिए और देश-विदेश के परियटकों को साल के इस मौसम में लुभाने के लिए लद्दाग का परियटन विभाग इस साल अप्रेल में खुबानी यानि एप्रिकोट ब्लोसम फेस्टिवल का आयोजित क आपको बता दें कि लद्दाख में खुबानी को चुली काह जाता है। सुर्खियों से परे कारे क्रम में आज के लिए बस इतना ही लेकिन जाते जाते आपको छोड़ जाते हैं आज के इतिहास के साथ। नमस्कार। हुआक Mजgado के लेगा करता है।